Hello EVERYONE and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, अक्सर हम लोग बात करते हैं कि Digital Marketing क्या है। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Digital Marketing क्या नहीं है। बिगिनर्स के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि बहुत सारे केसेस में वो मिसलीड हो जाते हैं, उनको लगता है कि मैं Digital Marketing सीख रहा हूं या Digital Marketing कर रहा हूं, बट एक्चुअली वो Digital Marketing नहीं होती। तो आज के इस वीडियो में इसी चीज को समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनको हम Digital Marketing समझ लेते हैं। सबसे पहले एफिलिएट मार्केटिंग। आपको कहीं से किसी प्रोडक्ट का या किसी सर्विस का आपको लिंक मिल जाता है, उसको आप सोशल मीडिया पर पेस्ट करने लगते हैं, स्टेटस में लगाने लगते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में भेजने लगते हैं, आ, Facebook के ग्रुप्स में सेंड करने लगते हैं और आपको लगता है कि आप Digital Marketing कर रहे हैं। This is actually not digital marketing. Second is backlink creation. मैंने बहुत सारे लोगों को देखा हुआ है जो सालों से केवल बैकलिंक्स बनाते चले जा रहे हैं, वो भी स्पैमी टाइप ऑफ बैकलिंक्स। उसके अराउंड क्या हो रहा है उनको कुछ नहीं पता है, बस बैकलिंक्स बनाने की आठ दस टेक्निक्स जो है वो सीख ली है और डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर बस बैकलिंक्स बनाते जा रहे हैं या अपनी बैकलिंक्स प्रोवाइड करने की जो सर्विसेज है उनको सेल कर रहे हैं, चाहे वो मार्केट प्लेस हो या फिर वो अपने कनेक्शंस में सेल कर रहे हैं, Facebook ग्रुप्स में सेल कर रहे हैं। इस तरीके से वो बस अपनी बैकलिंक बनाने की जो सर्विसेज हैं उनको सेल कर रहे हैं। दे आर सेइंग कि वो डिजिटल मार्केटर्स हैं। My dear friend, those people are not digital marketers. And then third is, कई बार मैंने ये भी ऑब्जर्व किया है कि बहुत सारे लोग एमएलएम, जो मल्टी लेवल मार्केटिंग की अप्रोच होती है, ठीक है, उसको फॉलो करते हैं और वो लोग भी ना अपने आप को as a digital marketer present करते हैं। अगर कोई आपको एमएलएम सिखा रहा है और बोल रहा है कि हम आपको Digital Marketing का कोर्स करा रहे हैं, then you are not learning digital marketing और बहुत ही दिक्कत होगी आपको आगे आने वाले टाइम में। And then fourth is social media content creator, YouTubers और इन्फ्लुएंसर। अगर कोई केवल एक यूट्यूबर है उसको हम डिजिटल मार्केटर नहीं बोल सकते। अगर कोई केवल एक इन्फ्लुएंसर है तो हम उसको डिजिटल मार्केटर नहीं बोल सकते। वो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को यूज करके अपनी स्किल्स जो है उनको आपको दिखा रहा है या Digital Marketing प्लेटफॉर्म्स को यूज करके अगर वो अपने लिए भी पैसे बना रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो एक डिजिटल मार्केटर है। डिजिटल मार्केटर में बहुत सारी और भी बहुत सारी डिफरेंट स्किल्स होती हैं कि एक बिजनेस को डिजिटली किस तरीके से ग्रो किया जा सकता है। And the fifth point is, if you have run few campaigns, आपने बूस्ट पोस्ट कर रखी या आप बेसिक समझते हैं Digital Marketing के, आपने वीडियोस देखे, let's say अगर मैं आपने मेरी ही प्लेलिस्ट को फॉलो कर ली and if you are thinking कि आप डिजिटल मार्केटर हो गए, तो ऐसा नहीं है। बहुत सारी प्रैक्टिकल चीजें आपको करनी पड़ेंगी क्योंकि आज के टाइम में ना बूस्ट पोस्ट करना बहुत आसान है। अगर आपके पास अपनी Instagram की प्रोफाइल भी है ना, तो वहां से ही आप अपनी पोस्ट को प्रमोट कर सकते हैं। इसका यह मतलब नहीं है कि आप डिजिटल मार्केटर हो गए, right. If you can not plan, execute, audit and report digital marketing campaigns for a business, you are not a digital marketer. अगर आप एक बिजनेस की रिक्वायरमेंट को समझकर उसके अकॉर्डिंग प्लानिंग नहीं कर सकते, उसके अकॉर्डिंग एग्जीक्यूशन नहीं कर सकते, इंप्लीमेंटेशन नहीं कर सकते, आप अपनी केपीआईज को डिफाइन नहीं कर सकते, केपीआईज को ऑडिट नहीं कर सकते, उनके बेसिस पर रिपोर्टिंग नहीं कर सकते, उनके बेसिस पर नेक्स्ट प्लानिंग आप नहीं कर सकते, then you are not a digital marketer. And the seventh point is, if you have just written some articles, कुछ आर्टिकल्स आपने लिख दिए, फॉर एग्जांपल उनको SEO के पर्पज से ही लिखा हो, but then also you are not a digital marketer. Articles आपने लिख दिए, then you are a content writer, not a digital marketer. तो हमें फर्क समझना है कि हम क्या चीज सीख रहे हैं। जो चीज आप सीख रहे हैं क्या वो Digital Marketing है, उसको आपको समझना है ताकि आप मिसगाइड ना हो सकें कि सीख कुछ और रहे हैं आप और आपको लग रहा है कि मैं Digital Marketing सीख रहा हूं। I believe video से आपको इन्फॉर्मेशन मिली होगी। ये वीडियो Specially Beginners के लिए जिनको थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.